प्रिपाट को राजेस्तर की प्रसास्तिक परिक्षाओं की तैयारी में जितने भी जात्र जितने भी अभ्यार्ति लगतार प्रत्रसील हैं, उनके लिए निर्धारित से लिवस में आधुनिक भारत की इतिहास, अधार्त इतिहास विशे में आधुनिक भारत की इतिहास के अं और ये राश्टी अंदोलन से जुड़ा हुआ एक अंदोलन का नाम है, जिसे होमरूल अंदोलन का नाम दिया गया है। अथार्थ, बीश्विन सतावदी के पहले अथार्थ, दूसरे दसक में सक्री हुआ ये अंदोलन इस तरीके से भारती राजनीती को एक नई दिशा दे गया, उस पर चर्चा केंदरित होगी। तो मुखे पर इच्छा में यदि इसको दृष्टिकत रखते हुए, कोई प्रसन पूछा जाता है, तो वो प्रसन कैसा होगा, और इस प्रसन के व्याक्षा कैसी होगी, इस पर हमारी नजर होगी। तो चलिए मिलकर हम लोग आज इस प्रसन के व्याक्षान को समझने की कोशिस करते हैं। प्रसन हो सकता है कि होम रूल से आप क्या समझते हैं, भारत में इसके उदे के कारणों पर प्रकाश डालते हुए बताएं, कि भारती सुतनतरता संग्राम में इसने किस प्रकार किया। तो जब इस तरह का प्रसन दिर्गोतरिय में पूछा जाए तो आपकी व्याक्या बिलकुल संतुलित और एक अनुसासी तरीके से दिखनी चाहिए। अथार्थ पहले पारग्राम में आप भूमी का दर्ज कराते हैं और उसके बाद से इस दूसरे हिस्से में आप प कुछ बातों का लिखना वांचित है। आप लिखते हैं कि भारत के अथार्थ 20 सताबदी के दूसरे दसक में जो प्रतम विश्वयुद का जो असर हुआ उसके महत्तों दो कारणों से देखे जा सकते हैं। पहला कि विश्वयुद काल में भारत में करांतिकारियों की सक्रि पूरे देश में बड़ी थी, काफी बड़े हुई थी। दूसरी एक और घटना जो इस कालखन में हुई थी कि देश के अंदर होम रूल आंदोलन एक तरह से विक्षित हो गया था। अथार्थ मैं बात कर रहा हूं प्रतम विश्वयुद के समय के कालखन के में उभरे हु हुए इस लीग के बारे में है। तो जहां तक होम रूल सब्द को भी समझना जरूरी है उसके बाद इसकी व्याख्या विदिवत समझ में आ सकती है। होम रूल एक आईरिस सब्द है और भारत में इस अंदोलन को जनम देने का स्रे एनी बेसेंट हो जाता है। जो 1893 में थ प्रचार करने के माद्यम से देश की अंदरनी हालातों पर अपनी कंभीर दृष्टी डालने के साथ यहां की राजनीती में अपनी यहां की देश की समस्या के समधान में किस तरह से विदिवत या फिर बिंदवार रुची दिखाए उन्होंने उसी पर केंद्री थे आज की ब्यार्ट है तो भारत में रहने के करम में उन्होंने सेक्षिनिक गतवीदियों में भी काखे रुची दिखाई है ना और यह कहा जाए तो अठारा सुन ठानवे उसी में उन्होंने बनारस में सेंट्रल स्कूल की बीस्थापना की जो बाद में मदम मोहन मालवी के द्वार इस्कूल एक आगे हां थे कि बीएचु की इस्थापन बीएचु का नामकरन पा गया तो यह अलग बात है लेकिन आपको यहां दर्श करना है कि जब एनीवेसेंट 1915 एसी में अपने उमर के सरसक्वे वर्स में अपने राजनीतिक गतवीदियों में रुची लेने के कारण वो कांग्रेस में धेर देर सामिल होती चली गए और 1917 एसी में अंतरता उनके उस सक्रि भागिदारी के कारण उने कांग्रेस की अध्यक्षा भी बना दिया गया तो जब उन्नें अध्यक्षा बना दिया गया तो उनकी प्रथम कोशिस यह हुई कि कांड्रेस को सितिल पड पर होमरूल अंदूलन को वो चलाने के लिहाज से उन्होंने पहली कोशिस यह की कि सबसे पहले उन्होंने कांग्रेस इस गतिविती को अथार्थ होमरूल लीग के उस काम करने की जो तौर तरीके थे उसको गतिविती को अंजाम देने के लिए उनके लिए जरूरी था कि को मुख्य धारा में वापस लाना चाहती थी क्योंकि उससे पूरे सूरत भी में दोनों के मैं वैचारिक विवाजन हो चुका था हाला कि इस काम को अंजाम देने से पहले गतिविधी कि उनकी जो अपनी नीजी गतिविधी है उस पर भी ध्यान देने के हो सकता है तो एनिवेसेंट ने 1915 एसी में भी एक अलग मुहिम की साथ में सावनांतर सुरवात की थी अथार्त उन्हेंने निव इंडिया और कॉमन मिल नामक दो समाचार पत्र निकाले थे और इस दोनों समाचार पत्रों के जड़िये उन्हें लोगों की भावनाओं को एक दूसरे से जोडने का होम रूल की महत Cathy को समझने का समझाने का प्रयास किया इस कडि में जनसभा का आयोजन करवाया उन्होंने कॉन्फरेंसों का आयोजन करवाया इस तरह सौराज का इंग कहे तो अलग जगाने का भरपूर प्रयास किया इसी करम में उन्ही के उस प्रयास का नतीजा ये था कि अप्रेल 1916 में बालगंगदर तिलक वापस राजनीती में सक्री हो गये तो अप्रेल 1916 में प्रूना में तिलक ने होम रूल लीक की स्थापना कर दी थी और उन्होंने महाराष्ट को अपना आधार बनाया था उनका होम रूल लीक अथार्थ तिलक का जो होम रूल लीक था उनका जो केंद्रित छेतर था वो महराष्ट, मध्यप्रांथ और करनाटक तस्तिमित था वर्स 1916 में तो लीक के सदस्यों के अगर बात करूं, तिलक के लीक के सदस्यों की बात करूं, तो उनकी संख्या सुरू में 1400 हो थी, जो की 1917 इस्विता काते आते, अथार्थ उसके प्रारम में लगबग उसकी संख्या बढ़कर के 32,000 हो गए उनके इस सक्रीग गतिविधी को द्रिश्टिकत रखते हुए एनी बेसेंट ने भी अपने होम रूल लीक को भी उसी तरह से सक्रीटा दिखाने का प्रयास किया और मात्र छे मेने के अंतराज में अथार्थ सितम्बर 1916 इसी में होम रूल लीक की स्थापना भी उन्होंने कर दी चिसमें वे स्वेम ध्यक्षा बनी, जोर्ज अरेंडल से स्थापक सच्चिव बनी, सीसी रामा स्वामी को उन्होंने महासच्चिव का दर्जा दिया इस तरह से वीपी वाडिया को कोसाध्यक्ष का दर्जा दिया, इस तरह दोनों ने एक तरह से परिपकता का परिचे देते हुए अपने अपने छेत्र को सुनस्चित कर लिया था होम रूल के अनिवारता पर एनिवेशन ने कहा था कि भारत में दो कारणों से होम रूल का होना जरूरी है पहला कि आजादी किसी भी देश का जन्मसित अधिकार होता है और दूसरा कारण यह है कि देश का संपुर्ण संसादन ब्रिटिस सामराज्य के हितों में लग रहा है और देश अपने संसादनों का इस्तेमार अपने हित के लिए नहीं कर पा रहा है तो इस विशे पर वो काफी गंबिर हो करके अपना विचार अपने कारिक्रमों के जरिये प्रचारित कर रही थी इसी मुहीम में तिलक ने भी निर्वे हो करके यह घोसना की कि स्वराज हमारा जन्मसित अधिकार है और मैं इसे ले कर रहोगा जहां तक एनिवेसेंट के किये गए प्रयासों की बात की जाए तो एनिवेसेंट ने समाज के नई नसलों को भारने के लिए सहरों में अध्यापन कर्चों की बेउस्था की बड़ी संख्या में पंपलेट बटवाये और अतितिक आर्खानों का आयूजन किया गये साखाएं अपने संस्थान की अधार्थ होम रूल लीग की खोली और उनके सदस्थों की संख्या भले ही 27,000 के आसपस थी जब कि तिलक के लीग की सदस्थों की संख्या 29,000 के आसपस हो गई थी जून 2017 में इस अंदोलन को उस समय और जोर पकड़ा जब मदरास सरकार ने एनिवेसेंट को नजर बंद कर दिया इस समय मोतिलाल नहरू, तेज बहादूर सपरू, मुंसी नरायन परसाद जैसे नेता होम रूल में सामिल हो गये थे और बड़े ही ज जोरदार तरीके से पूरे राश्ट कबर में प्रदर्शन किया था है इनोंने, तो कहा जायती इस अंदोलन की जो बड़ी उपलब्दी ये थी, कि इस तरह से नई पिढ़ी, इस अंदोलन में, इस सोच में नई पिढ़ी के हजारों लोग नेता जुड़ते चले गए, मदर ये सबसे अनुठी खासियत थी इस अंदोलन की, कि इस अंदोलन में सस्तरों के प्रयोक्या रुमती नहीं थी, तो यह कहा जाये कि अंग्रेजों के विरुद, अपने अस्तित्तों की वजूद की लड़ाई के लिए, ये अंदोलन एक तरह से बुदी जीवियों को रभुत करते हुए, उन्हें फ्रंट में रखते हुए अंदोलन को गतिमान देने की कोशिश की गई थी, तो कहा जा सकता है कि भारती जनता को सुसुफता वस्ता से जगा कर, जगाना ही इस अंदोलन का कहा जाये तो लक्ष रहा था, ये अलग बात है कि ऐसा लीग की, इस लीग में तो दक्षिन भारत के मुसल्मान, एंग्लो-इंडियन और ग्रेम गैर ब्रामनों के बीच में अधिक समर्थन नहीं मिला, ऐसा इसे लिए क्योंकि उन्हें ही लगा था कि या कुछ वर ये हिंदू बहुत संख्यकों का संगठाने है, हाला कि निसकर्ष के तोर पर आब आप लिखने की कोशिस करेंगे, हाला कि होमरूल अंदूलन अपने लक्ष को पाने में भलेहिया सफल रहा, लेकिन इसने भारती राजनीती में कहा जाए, तो एक नया वातवरन बनाया, या वातवरन जनसभाओं का था, प्रदर्शनों का था, तो एक तरह से इस तरह की इस कालखन के बाद एक रूटेन सी बन गी, और इसी का तातकालिक लाव यह हुआ, कि अंग्रेजों के द्वारा मॉन्टेग्यू चन्सपोर्ट सुधार का धिन्यम पारित किया गया, तो कहा जा सकता है, कि 1916 से सुरू होकर, 1917 तक इस अल्पकाल में सुरू हुए इस जैसा कि प्रसंट था कि होम रूल से आप क्या समझते हैं और भारत में इसके उद्य के कारणों पर प्रकाश डालते हुए बताएं कि भारती स्वतंता संग्राम को इसने किस प्रकार पर भावित किया, तो इसको केंद्रित करके आज मैंने यह अव्याख्यान आपके समक्ष प्रस्त किया, उमिद करता हूँ कि मेरा यह व्याख्यान आपको परिक्षा प्योंगी लगेगा, और परिक्षा में जब भी चाहे मुख्य परिक्षा हो, चाहे प्रारंबिक परिक्षा हो, जो भी प्रसंट इसके संदर्ब से लिए जा सकते हैं, बड़े सहस्ता से आप इस सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों के साथ साजा करें, मैं जल्दी मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद